हालो स्टुडेंट्स प्रिवेस्ट वीडियो में आपको डेक्स्टॉप अप्लिकेशन पी एसबी के माध्यम से बनाना शिख्या गया था अगर आपको वैब साइट के यू आई को डिजाइन करना है तो ये तो आप जानते होंगे कि बूर्ट स्ट्राइप बहुत अच्छा फ्रेमवर्क होता है उससे भी बेटर क्वालिटी का एक फ्रेमवर्क है जिसको इंप्लिमेंट करके आप इजी सब्दों में वैब साइट के यू आई को डिजाइन कर सकते हो वैसे वैब इंस्टिट्यूट की ओफिसल वैब साइट पे आप आओ और सॉफ्ट के लिए कॉन्टेक्ट आस पे क्लिक करेंगे और हमारे एक्जिक्यूटिव को ओफिस आवर में कॉल करेंगे सो सर्च कर लिजे मैटरियलाइज css.com यहां देखे बड़ा ही सिम्पल है इसको पहले प्रोजेक्ट में इंप्लिमेंट करेंगे फिर इसका UI डिजाइन करना सुखेंगे एक फोल्डर क्रियेट कीजिए डेक्स्ट आप लोकेशन पे फोल्डर का नाम डिफाइन कर दीजिए अप यह फ्रेमवर्क है इसलिए आपको कुछ ना कुछ सेट आप करना होका हमें इसके फाइल को डाउनलोड करनी है गेटिंग स्टार्टेट पर आप क्लिक करोगे और यह देखे यह डाउनलोड लिंक है इसका इसपे क्लिक करके आप इसे डाउनलोड करोगे आशर डाउनलोड का बॉप अप आया यह इतना करने के बाद वापस आजाए होमपेज पे materialize.css के होमपेज पे और नीचे में ये source को दिखेगा इसको copy करेंगे और अपने text editor में ऐसे paste कर देंगे इसको वहीं पे save कीजिए जहां आपका folder है तो जहां CSS और JS folder होगा यहीं पे save करेंगे मैंने इसे index.html के नाम से save कर लिया अब आपको इसकी आवशकता नहीं है इन सब चीजों को आपकट कर दो अब हम यहां पे code करना शीखेंगे कि materialize.css में coding करते कैसे है सबसे पहले इसके color concept के बाड़े में जाने इसका color concept implement करने का तरीका बड़ा ही बेतरीन है जैसे मैंने यहां पे write कर दिया welcome to my profile run करने पे basic रूप से ऐसा दिखा मुझे color करना है इसके background को ध्यान से सुनिए मैंने कहा background color करना है तो color करने के लिए background को class attribute का इस्तमाल करेंगे और simply color का नाम लिख देंगे तो अपने आप color हो जाएगा मैंने page reload किया यह देखिए तो अगर color का नाम लिखेंगे तो सिर्फ background color होगा लेकिन color का नाम देकर hyphen देकर text आइड कर देंगे तो background की जगह text आपका color हो जाएगा यह देखिए सिर्फ text color हुआ मुझे इससे center में करना है तो इसके लिए simply अगला class value आप इसमें add कर दो center-align अगर left में रखना है तो left-align right में रखना है तो right-align टेस्टिंग करते यह देखिए ऐसा दिखाई दिया इसके color के respect में एक और चीज बड़ा ही interesting है जैसे अभी देखिए value add करेंगे lighten-1 और हलका करना है तो lighten-2 फिल हाल में 1 से testing करके आपको दिखाता हूँ यह देखिए हलका हुआ और ज्यादा हलका करना है तो lighten-2 यह देखिए और हलका हुआ तो maximum 5 तक value put कर सकते यह देखिए और हलका हुआ तो जिस तरह से आप हलका करने के लिए lighten का यूज़ करते हो आप इसको dark करने के लिए darken का यूज़ करोगे darken 1 देंगे तो और गहरा हो जाएगा और ज्यादा गहरा color चाहिए तो darken 2 ये देखिए और गहरा चाहिए maximum गहरा चाहिए तो darken-5 तो ये देखिए color इसका customize किस तरह से होता है बड़ा ही बेहतरी इन टेकनलोजी है ये अब सपोज कीजिए कि आपको एक डबा create करना है जिसमें पहले से कुछ padding हो और पहले से sad हो तो development create करेंगे और class का value define कर देंगे card-panel ध्यान से देखिए मैं run करता हूँ डबा create हो गया लेकिन डबा का कोई विर्थ नहीं है मैं चाहता हूँ ये center में दिखे और इसका विर्थ कुछ fixed हो तो इसके लिए इसको फिर से आप development से ऐशे बंद कर दो और जो main development आपने create किया है उसमें आप class का value add कर दो container तो container की वज़े ये जो आपका card-panel होगा ये center में दिखे और साथ ही साथ इसका कुछ fixed विर्थ भी होगा मैंने testing किया ये देखे आशा दिख रहा है इसके बाद मैं आपको progress पार create करके दिखाता हूँ development create करेंगे और class का value define कर देंगे progress इसके अंदर फिर शेक development create करेंगे जिसमें class का value define कर देंगे indeterminate जरा testing कीज़े का आशा दिखता है ये देखे progress पार इस तरह का दिखाई दिया तो ये progressing mode में है आप चाते हो इसका progressing mode रुख जाए तो यहाँ पे in को आप remove कर दो और सिर्फ define कर दो determinate टेस्टिंग कर देंगे ये देखे आशा दिखा लेकिन ये empty है इसका कुछ विर्थ होना चाहिए विर्थ define कर देंगे तो इसमें कुछ progressed area आपको दिखेगा जैसे मैंने विर्थ define कर दिया 70% ये देखे कितना progress हो चुगा है ये आपको दिखाई दिया तो वैसे ही materialize.css के अंदर बहुँ सारी interesting चीज है अगर आप यहाँ जाओगे और documentation को browse करोगे तो आपको कौन से चीज कैसे implement करना इसकी सारी information मिल जाएंगी इसे शीखने के लिए कोई teacher की आवशकता नहीं है आप इस पे क्लिक करो easily सब कुछ समझ में आ जाएगा वैसे मैं कोसिस करूँगा कि अगले वीडियो में आपको इसका एक project बना के दूँ ताकि आ आपका बहुत बहुत धन्यवाद